हेलो हेलो बच्चों, क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब बच्चों? होपफुली आप सब एकदम बढ़िया होंगे। आज बच्चों, आज के इस सेशन के अंदर हम करने जा रहे हैं प्रैक्टिस। प्रैक्टिस किस चीज़ का सर? Financial management का। तो बच्चों आज के इस सेशन में हम क्या करने जा रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। हम करने जा रहे हैं RTP November 2020 का for what subject? For the subject of financial management, जो कि आपका ग्रुप टू का पेपर नंबर एट है बच्चों। तो हम करने जा रहे हैं बच्चों RTP November 2020 का for financial management group two paper number eight. आप सभी इस चीज़ के लिए रेडी रहिए। और आज के इस लेक्चर के अंदर अगेन जिस तरीके से हम कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग का प्रैक्टिस कर रहे हैं बच्चों, उसी तरीके से अब हम इसका भी प्रैक्टिस स्टार्ट कर रहे हैं। एवरी ऑल्टरनेटिव डे आपको कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग का मिलेगा और बाकी ऑल्टरनेटिव डेज में आपको Financial management का कुछ प्रैक्टिस कंटेंट इसी तरीके से मिलता रहेगा। आप सभी ने इसको किस तरीके से करना है बच्चों, आप सभी ने ये क्वेश्चन मेरे साथ साथ सॉल्व करने हैं, तभी आपको इस वीडियोस का सबसे ज़्यादा बेनिफिट होगा। अपने सभी दोस्तों को भी आप बता सकते हैं कि सर इस तरीके से प्रैक्टिस करवा रहे हैं, अब वो भी आके ये लेक्चर्स देख सकते हैं। तो एवरी डे आपको कुछ ना कुछ कंटेंट इसी तरीके से मिलता रहेगा। तो आप सभी बच्चे फटाफट से जाके वीडियो को लाइक कर दें ताकि मुझे पता लगे कि भाई कौन-कौन से बच्चे, कितने बच्चे ये वीडियो को देख रहे हैं। सभी बच्चे इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन का बटन दबा लें। और इस वीडियो के अंदर मैं आपको बता दूं, अगर आपको कोई भी डाउट्स आ रहे हैं तो ऊपर आप सबको दिख रहा होगा यहाँ पे Instagram एंड telegram का लिंक। कोई भी डाउट्स आ रहे हैं इस पे जाके मुझे मैसेज ड्रॉप करिए, या फिर यूट्यूब का ये चैनल है, इसी वीडियो के अंदर कमेंट्स में जाके मुझे कमेंट छोड़िए, मैं आपके रिप्लाई डाउट्स का ज़रूर रिप्लाई करूंगा। तो आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं। This is RTP November 2020, ये रहा उसका पहला क्वेश्चन। आइए बच्चों स्टार्ट करें। This is question number one which is for from the chapter of ratio analysis. और यहाँ पे क्या क्या गिवन है, following information has been provided from the books of Messrs Lakshmi and Company for the year ending 31st March 2020. हमें नेट वर्किंग कैपिटल गिवन है। नेट वर्किंग कैपिटल का मतलब क्या होता है बच्चों? Current asset minus current liabilities. This is four lakh eighty thousand, ठीक है। बैंक ओडी गिवन है एटी थाउजेंड का। Fixed assets to proprietary ratio, proprietary ratio का क्या फॉर्मेट होता था बच्चों? Proprietary ratio was equity share capital plus preference share capital plus reserves and surplus, ठीक है ना बच्चों। इस तरीके से आपका प्रोप्राइटरी फंड्स भी निकल के आता था। रिजर्व्स एंड सरप्लस आपको तीन लाख बीस हजार गिवन है, करंट रेशियो आपको इतना गिवन है, liquid ratio. Prepare, you are required to prepare summarised balance sheet for the year as at thirty first March twenty twenty. इसको स्टार्ट करते हैं बच्चों। इसके अंदर एक पॉइंट बड़ा ही जबरदस्त है, अदरवाइज तो सिंपल सा क्वेश्चन है।
आप सबको बच्चों याद होगा मैं रेशो के चैप्टर में हमेशा ये बोलता हूँ, करने क्या जा रहे हैं, question number one RTP, this is November 2020, ठीक है ना। तो इस तरीके से हेडिंग डाल लीजिए ताकि आपको याद रहे आप किस तरीके से प्रैक्टिस कर रहे हैं। बच्चों प्रैक्टिस का फ़ायदा तभी होगा अगर आप मेरे साथ साथ प्रैक्टिस कर रहे होंगे। अगर आप ऐसा कर रहे होंगे सिर्फ सुनने आए हैं तो ये लेक्चर आपको बिल्कुल बेनिफिट नहीं देगा। आपको मेरे साथ साथ प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना बच्चों। हम्म, चलिए आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं। तो ऐसे क्वेश्चंस को बच्चों हैंडल कैसे करना है, एक तो देखिए समराइज्ड बैलेंस शीट बनाना है आपने, ठीक है। तो जो जो डाटा आपको गिवन है ना, इन सबका वर्किंग नोट ओपन कर दिया करो। अगर मैं बैलेंस शीट यहाँ पे बनाऊँ, मैंने यहाँ पे बैलेंस शीट ओपन कर दिया, ठीक है ना। हमें बैलेंस शीट चाहिए और इसमें से जो जो सा डाटा गिवन है हमें, हमने पुट करना शुरू किया। पहले तो करंट लाइबिलिटीज़ के अंदर बैंक ओडी गिवन है, बैंक ओवरड्राफ्ट, ठीक है ना बच्चों, बैंक ओडी गिवन है which is eighty thousand rupees. Next, अच्छा एक रेशियो गिवन है, इसको मैं वर्किंग नोट्स में बना देता हूँ। नीचे मैंने लिखा working note number one, working capital. Net working capital का मतलब current asset minus current liabilities, हमें चार लाख अस्सी हज़ार गिवन है। ध्यान रखिएगा बच्चों, ये practice session plus revision sessions हो रहे हैं आपके। तो अगर आप में से किसी बच्चे को कॉन्सेप्ट्स पढ़ने हैं, आप मुझे मैसेज ड्रॉप करिए, मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से पढ़े जा सकते हैं। एक रेशियो गिवन है, fixed assets to proprietary funds is equal to zero point seven five, ठीक है ना। इसके बाद रिजर्व्स एंड सरप्लस गिवन है, मैंने यहाँ पे लिखा equity share capital, reserves and surplus. Reserves and surplus कितना गिवन है, तीन लाख बीस हज़ार, ठीक है ना बच्चों। Current ratio, liquid ratio. Working note number three, current ratio is equal to current asset divided by current liabilities, and working note number four, liquid ratio is equal to quick assets divided by current liability, which is equal to current asset minus stock divided by current liabilities. तो ये सारा हमें जो डाटा गिवन था, मैं आपको हमेशा हिंट बता रहा हूँ, ये फाइव मार्क्स तक का क्वेश्चन आता है अगर आएगा तो। अगर आपको क्वेश्चन इस तरीके से गिवन है, आपको समझ में नहीं आ रहा कहाँ से स्टार्ट करना है, तो जो जो डाटा गिवन है उनके फॉर्मूलाज पुट इन कर दीजिए और वहाँ से शुरुआत करिए क्वेश्चन की। आपको कहीं ना कहीं एक हिंट मिलता चला जाएगा।
ठीक है ना बच्चों। तो अब आपको जो जो पता था हमने सब कुछ पुट कर दिया। अब एक एक करके शुरू करते हैं। तो देखिए पहले तो हमें वर्किंग कैपिटल गिवन ही है ये, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, इस रेशियो में पुट कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इसके अंदर यहाँ पे लिख देते हैं that is current asset is equal to चार लाख अस्सी हज़ार प्लस करंट लाइबिलिटीज। इस तरीके से फॉर्मूला निकल के आ गया। इज इक्वल टू ये कितना रेशियो गिवन है, 2.5, ठीक है ना। तो ये निकल के आता है चार लाख अस्सी हज़ार plus current liabilities divide by current liabilities is equal to 2.5, ठीक है ना बच्चों। दिस गिव्स अस, इससे करंट लाइबिलिटी का वैल्यू निकल के आ जाएगा ना, तो सॉल्व कर लेते हैं। कहाँ गया मेरा कैलकुलेटर, ये रहा। Current liability is equal to तीन लाख बीस हज़ार, ठीक है। और करंट एसेट्स निकल के आ जाएगा, current assets is equal to plus चार लाख अस्सी हज़ार, आठ लाख, ठीक है। तो इस तरीके से निकल के आ गया, ठीक है ना, आठ लाख रुपए निकल के आ गया। अब इसको अगर मैं यहाँ पे पुट करूँ तो ये भी वैल्यूज़ निकल के आ जाएंगी। ये कितना गिवन है हमें, 1.5, आठ लाख माइनस स्टॉक तीन लाख बीस हज़ार is equal to 1.5 which is equal to stock निकल के आ रहा है बच्चों तीन लाख बीस हज़ार। एक मिनट इसको दोबारा से कैलकुलेट करूँ मैं, तीन लाख बीस हज़ार, ठीक है ना। तो इन जो जो वैल्यूज़ निकली हैं इनको ऊपर पुट कर देते हैं। यहाँ पे हमने लिख दिया fixed assets, current assets. Current assets में भी दो पार्ट्स आ रहे हैं, एक है स्टॉक और एक है अदर्स। स्टॉक में बच्चों कितना आ रहा है आपका, तीन लाख बीस हज़ार, और इसका टोटल आठ लाख गिवन है, तो बैलेंसिंग, सॉरी ये उल्टा लिख दिया मैंने, ये तीन लाख बीस हज़ार है, टोटल करंट एसेट्स हैं आठ लाख के, आठ लाख माइनस तीन लाख बीस हज़ार, चार लाख अस्सी हज़ार की अदर करंट एसेट्स निकल के आ गया, ठीक है ना बच्चों। अब बैंक ओडी गिवन है हमें इतना, करंट लाइबिलिटीज टोटल है तीन लाख बीस हज़ार, एक तो ये आ गया करंट लाइबिलिटीज, और अदर दो लाख चालीस हज़ार, ठीक है ना बच्चों, इस तरीके से निकल के आ गया। अब प्रॉब्लम ये आ रही है कि हमारे पास सिर्फ यही रेशो बचा है बच्चों। देखिए ध्यान से देखिए, यही वाला रेशो बचा है जो हमें प्रोप्राइटरी फंड्स और फिक्स्ड एसेट्स का ये बता सकता है। इनफैक्ट मैं अगर आपको बताऊं, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं इस टाइम पे आपके पास्ट ईयर एग्जाम में, शायद नवंबर 2020 या जनवरी 21 का जो एग्जाम हुआ था, उनमें से एक अटेम्प्ट में ये वाला क्वेश्चन आया भी था पेपर में। ध्यान से सुनिए, ये वाला एडजस्टमेंट क्या कहता है। मान लीजिए एक बैलेंस शीट है, बैलेंस शीट में यहाँ पे क्या आता है, equity share capital, reserves and surplus, preference share capital, debt और करंट लायबिलिटीज। यहाँ पे निकल के आता है fixed assets and current assets, ठीक है ना बच्चों। तो इसको टोटल कर देते हैं दोनों साइड पे। अब इस तरीके से फॉर्मेट होता है। अच्छा, मैं इसको अगर यहाँ से हटा के यहाँ पे लिख दूं, बच्चों दो मिनट सुनिएगा, ये एडजस्टमेंट बड़ी अच्छी है। इसे ही बोलते हैं हम, इसे ही कहते हैं, क्या कहते हैं बच्चों, इसे कहते हैं वर्किंग कैपिटल। क्या कहते हैं बच्चों, वर्किंग कैपिटल, ठीक है ना बच्चों, इसे कहते हैं वर्किंग कैपिटल, ठीक है बच्चों। अब क्वेश्चन में प्रोप्राइटरी फंड लिखा है, प्रोप्राइटरी फंड का आपको भी मतलब पता है, मेरे को भी पता है कि क्या होता है, equity plus reserves plus preference share. अब क्वेश्चन में डेट गिवन नहीं है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल हम जीरो ही अज्यूम करके चलते हैं। अल्टीमेटली मैं ये कह सकता हूं कि ये पूरा का पूरा इट इज प्रोप्राइटरी फंड। दोबारा से रिपीट करता हूं भाई, डेट के बारे में कुछ लिखा नहीं है, इग्नोर हो गया। Preference share capital until and unless specifically mentioned होता है, इग्नोर ही होता है। इक्विटी और रिजर्व का combination it is proprietary fund. अब क्वेश्चन देखिए, रेशियो क्या बोल रहा है, ये रेशियो बोल रहा है कि भाई जो भी आपका प्रोप्राइटरी फंड है इसका 75% यहाँ पे जा रहा है और बाकी 25% यहाँ पे जा रहा है, यही कहना चाह रहा है ना। और ये 25% का मतलब वर्किंग कैपिटल। अगर मैं इस रेशियो का एनालिसिस निकालूं, इससे ये भी निकल के आ सकता है that working capital is to proprietary fund is equal to 0.25, ठीक है ना। अब यहाँ पे बच्चों समझने वाली बात क्या है कि भैया हमें वर्किंग कैपिटल गिवन है चार लाख अस्सी हजार, ये हो गया चार लाख अस्सी हजार divided by zero point five two five, sorry zero point two five is equal to proprietary fund. और इसको सॉल्व करने से बच्चों क्या निकल के आ जाएगा, प्रोप्राइटरी फंड, प्रोप्राइटरी फंड निकल के आ जाएगा विच इज चार लाख अस्सी हजार divided by point two five which is equal to उन्नीस लाख बीस हजार। समझ में आया बच्चों? ये ये बड़ा ही जबरदस्त एडजस्टमेंट था। उन्नीस लाख बीस हजार के अंदर से तीन लाख बीस हजार का तो रिजर्व्स हो गया, तो सोलह लाख का इक्विटी शेयर कैपिटल निकल के आ गया। कैसे निकल के आया, उन्नीस लाख बीस हजार माइनस तीन लाख बीस हजार।
समझ में आ रहा है बच्चों? और फिक्स्ड एसेट्स कितना हो जाएगा, 19,20,000 का 75%, 14,40,000। और इस तरीके से आपका बैलेंस शीट बन गया है, ठीक है ना बच्चों। तो ये था question number 1 of RTP November 2020 from the chapter of ratio analysis. Okay, बढ़ते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 2 की ओर। क्वेश्चन नंबर 2 आ रखा है Cost of capital का, ठीक है। मैं ऐसा करता हूँ, इसको एक ही शीट पे लेके चलता हूँ, एक मिनट रुकिए, इसका अगले पेज पे भी कंटिन्यूएशन आ रहा है ना, एक सेकंड रुकिएगा बच्चों, टेक्नोलॉजी का फायदा तो उठाना चाहिए ना हमें। जिन जिन बच्चों को समझ में आता है बच्चों सपोर्ट करिएगा वीडियो के अंदर। अगर आप यूट्यूब पे ये वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो लाइक करते जाइएगा, ठीक है ना, वीडियो लाइक करते जाइएगा। और अगर आपको कोई डाउट्स आ रहे हैं तो आपको पता है यहाँ तो ऊपर वाले लिंक्स में मेरे को जाके मैसेज ड्रॉप करिए या वीडियो के कमेंट में जाके ड्रॉप कर दीजिए कि सर ये ये डाउट आ रहा है। Cost of capital से बच्चों ये क्वेश्चन आया है और ये बड़ा क्वेश्चन लग रहा है, तो 10 मार्क्स तक का लग रहा है ये question. Question number 2 RTP November 20, है ना बच्चों। तो नवंबर 2020 का आरटीपी है। Calculate WACC using the following data. Book value से निकालना है WACC and market value से WACC निकालना है। तो capital structure of the company is as under, debentures given है, प्रेफरेंस शेयर्स गिवन है, इक्विटी शेयर्स गिवन है। <clears throat> Market price of the shares इतना इतना इतना, ठीक है। और ये एडिशनल इंफॉर्मेशन गिवन है बच्चों, 100 रुपये debentures redeemable at par, 10% coupon rate. Coupon rate का मतलब हो गया इंटरेस्ट रेट, और 4% फ्लोटेशन कॉस्ट। अच्छा बच्चों ये बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है 10 ईयर मेच्योरिटी के साथ। तो ये क्वेश्चन ये है कि सर ये 4% फ्लोटेशन कॉस्ट किस पे निकल के आएगा, फेस वैल्यू के ऊपर या मार्केट प्राइस के ऊपर? बच्चों ध्यान रखिएगा, अगर कुछ ना लिखा हो तो आप दोनों में से कुछ भी फॉलो कर सकते हैं, बट इंस्टीट्यूट के ओपिनियन में वो मार्केट प्राइस फॉलो कर रहा है। जब आप, अ, नेट प्रोसीड्स निकालेंगे तो it will be 4% minus करने के बाद, तो जब आप नेट प्रोसीड्स निकालेंगे ना, यहाँ पे इसकी मैं कैलकुलेशन लिख के दिखाऊंगा, it will be एक सौ पाँच रुपये माइनस फोर परसेंट ऑफ एक सौ पाँच, ठीक है ना।
सिमिलरली यहाँ पे आ गया 100 years preference share redeemable at par, इतना इतना इतना, इस तरीके से। इक्विटी शेयर का चार रुपये फ्लोटेशन कॉस्ट, मार्केट प्राइस चौबीस रुपये, next years expected dividend is one rupee. तो डी वन गिवन है हमें और ग्रोथ रेट गिवन है, तो इससे आइडिया लग गया डिविडेंड ग्रोथ मॉडल लगेगा। The firm has practice of paying all earning in the form of dividend, 30% tax rate. अच्छा, ये रहा जबरदस्त पॉइंट, ये रहा जबरदस्त पॉइंट बच्चों आप सबको याद करने के लिए। Use YTM method to calculate cost of debentures and preference shares. Oh my God, ये क्या बोल रहा है बच्चों? ये बोल रहा है आईआरआर यूज करिए to calculate cost of debt and cost of preference. भाई यही तो सबसे खतरनाक पॉइंट लगा। मैं आप सबको रिकॉल करवाता हूं, जिन बच्चों ने मुझसे पढ़ रखा है उनको काफ़ी फास्ट रिकॉल होना चाहिए, जिन बच्चे जो बच्चे डायरेक्टली ये वीडियो पे आ रहे हैं उन्होंने कहीं से नहीं पढ़ रखा, तो थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। कॉस्ट ऑफ डेट दो तरीके का होता है, इररिडीमेबल, रिडीमेबल। रिडीमेबल की बात चल रही है क्योंकि यहाँ पे रिडम्पशन का डेटा गिवन है। रिडम्पशन में भी दो हिस्से होते हैं बच्चों, एक होता है रिडीमेबल इन लमसम, एक होता है रिडीमेबल इन इंस्टॉलमेंट्स। ये वाला है रिडीमेबल इन लमसम वाला केस। लमसम के अंदर दो तरीके होते हैं उसको निकालने के, एक होता है शॉर्टकट फॉर्मूला और एक होता है आईआरआर। मैं आपको आराम आराम से इस क्वेश्चन को करवाता हूं, देखते हैं आप सबको कितना पिक होता है ये। आइए सबसे पहले हम कॉस्ट ऑफ डेट निकाल लेते हैं। तो मैं लिखता हूं यहाँ पे calculation of cost of debt KD using IRR method, that is YTM method. बच्चों ये बड़ा ज़रूरी हिस्सा है, ध्यान से समझिएगा। अगर किसी बच्चे को शॉर्टकट मेथड ध्यान आ रहा हो तो वो था I one minus T plus redeemable value minus net proceeds whole divided by N whole divided by redeemable value plus net proceeds divided by two. यही था ना शॉर्टकट वाला तरीका। इसी तरीके को यूज करके हम वाई टी एम यानी कि आईआरआर कैसे अप्लाई करते हैं उस चीज़ को मैं सिखाने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले कॉस्ट ऑफ डेट के लिए आए, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन में स्पेसिफिकली लिखा हुआ है तो वाई टी एम मेथड से इसको सॉल्व करेंगे। I is equal to ten percent of सौ रुपये, तो ये हो गया टेन परसेंट ऑफ सौ रुपये विच इज इक्वल टू दस रुपये। टी यानी कि tax rate is equal to thirty percent, R V यानी कि रिडीमेबल एट पार लिखा हुआ है तो ये हो जाएगा सौ रुपये। और नेट प्रोसीड्स, अब ये वाला पॉइंट भी समझने वाला है, net proceeds is equal to market price, what is the market price, एक सौ पाँच रुपये minus flotation cost, flotation cost कितना है, चार परसेंट ऑफ एक सौ पाँच।
तो ये आ गया 100.8 रुपीज़, ठीक है ना। तो पहले तो आपके दिमाग में फिक्स हो जाना चाहिए भाई क्या क्या वैल्यूज है। नंबर ऑफ ईयर्स भी निकाल देते हैं, नंबर ऑफ ईयर्स भी हमको ऑलरेडी गिवन है 10 ईयर्स, 10 साल ये भी आ गए, ठीक है ना बच्चों। यहाँ तक हमारे पास जो जो डाटा गिवन था ये आ गया। अब हमें यूज करना है आईआरआर। बच्चों ध्यान रखिएगा, आईआरआर यूज करके इसका कॉस्ट ऑफ डेट निकालना है। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन में स्पेसिफिकली बोला गया है। यहाँ पे आएगा ईयर 1 से लेके 10, ईयर 1 से लेके 10, यहाँ पे आ गया कैश इनफ्लो, कैसे निकालेंगे बच्चों, और टेंथ ईयर यहाँ पे आता है आई वन माइनस टी, ठीक है ना। तो यहाँ पे आ जाएगा रिडीमेबल वैल्यू, ठीक है बच्चों। तो ये ध्यान रखिएगा, अगर किसी बच्चे को ये नहीं आता है तो इस तरीके से आप इसका आईआरआर निकालते हैं, ठीक है ना बच्चों। तो मैं इसको आराम आराम से पुट करके दिखाता हूँ आप सबको। आई वन माइनस टी कितना हो गया, दिस इज सेवन रुपीज़, और रिडीमेबल सौ रुपये के हिसाब से, ठीक है ना बच्चों। अब प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर निकालना पड़ेगा एट द रेट, हमें कोई भी परसेंटेज अज्यूम करना पड़ता है, याद है ये मैंने आपको ऑलरेडी क्लासेस में सिखा रखा है। तो हमने कितना अज्यूम कर लिया बच्चों, पहले मान लेते हैं दस परसेंट, ठीक है ना। एक रुपये का value, present value of cash inflow निकल के आ जाएगा present value of cash inflow. Obvious सी बात है, ये तो बेसिक अंडरस्टैंडिंग है कि इससे कम ही आने वाला है, बट फिर भी हम इसको आराम से लेके चलते हैं। यहाँ से कैश आउटफ्लो माइनस होगा, cash outflow that is net proceeds निकल के आ जाएगा NPV at the rate of ten percent के। ये है एक सौ पॉइंट आठ। आइए समझते हैं इसको। Eighty one point five zero eight, nine point two nine two, ठीक है ना बच्चों। इस तरीके से निकल के आ गया। अब क्योंकि एनपीवी यहाँ पे नेगेटिव आ रहा है तो हम इसको क्या करेंगे बच्चों, बढ़ाना घटाना पड़ेगा, सॉरी घटाना पड़ेगा ताकि हमारा एनपीवी पॉजिटिव आ जाए पाँच परसेंट के हिसाब से।
ये आ गया 61.39 और ये ऊपर वाला आ गया 7.721 डिवाइड बाय 7। जैसे कैश आउटफ्लो माइनस किया, ठीक है ना बच्चों। इस तरीके से एनपीवीज निकल के आ गए। अब आईआरआर का एक फॉर्मूला होता है, आईआरआर निकालने का एक फॉर्मूला होता है lower plus NPV at lower divided by NPV at lower minus NPV at higher into higher minus lower. ये हो गया पाँच percent plus fourteen point six three seven divided by fourteen point six three seven minus minus nineteen point two nine two into percent minus पाँच परसेंट। इस तरीके से करके आपका आईआरआर से कॉस्ट ऑफ डेट निकल के आ गया 7.157%, ठीक है ना। तो ये कॉस्ट ऑफ डेट निकल के आ गया बच्चों 7.157%, that is cost of debt. बच्चों समझने वाली बात यह है, मैं अगेन ये कॉन्सेप्ट रिपीट कर देता हूँ। यहाँ पे ना हमने गैप लिया है 5% का, जितना छोटा गैप होगा उतना एक्यूरेट आंसर आएगा, but examination point of view से 5% का गैप एक्सेप्टेबल होता है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, जितना छोटा गैप कर देंगे आप उतना एक्यूरेट आंसर आएगा। अगला निकालने जा रहे हैं हम cost of preference, that is KP. Cost of preference that is KP. Cost of preference निकालने जा रहे हैं बच्चों, इसको समझते हैं ध्यान से। अगेन कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस निकालने के लिए भी सेम तरीका है, क्योंकि इसको भी हम वाईटीएम मेथड से ही बोला गया है, ये भी करना बहुत ज़रूरी है। क्या हम लिखते हैं preference dividend is equal to 5% of coupon rate, 5 रुपये हो गया ये, Redeemable value, redeemable at par लिखा हुआ है तो सौ रुपये। Net proceeds is equal to market price, यहाँ पे भी अगेन बच्चों एक सौ दो दस रुपये मार्केट प्राइस, दो परसेंट फ्लोटेशन कॉस्ट है, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा एक सौ दस माइनस दो परसेंट ऑफ एक सौ दस, one zero seven point eight. Number of years is equal to ten years, ठीक है ना। तो ये सारा डेटा आ गया। अब इसको भी बच्चों सेम तरीके से वाई टी एम यानी कि आई आर आर से सेम तरीके से हमें सॉल्व करना है, सेम टू सेम, ठीक है ना। इसको भी समझ लेते हैं। ईयर टेंथ ईयर के अंदर यहाँ पे इनफ्लो आ गया, पाँच रुपये का प्रेफरेंस डिविडेंड, सौ रुपये का redeemable value, present value annuity factor, present value annuity factor कितने परसेंट, यहाँ पे पाँच परसेंट ले लेते हैं क्योंकि दस परसेंट का एक्यूरेट नहीं आएगा, दस परसेंट का एक्यूरेट नहीं आता है, पाँच परसेंट क्योंकि फाइव परसेंट है ना डेट प्रेफरेंस का, तो के आसपास ही आ जाएगा। कैश आउटफ्लो कितना गिवन था हमें, वन ज़ीरो सेवन पॉइंट एट, ये तो निकाला ही था ना हमने ऊपर, seven point seven two one, zero point six one three nine, तो ये आ रहा है minus seven point eight zero five. फिर प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर इसको हमें बढ़ाना पड़ा, तीन परसेंट के हिसाब से निकाल रहे हैं क्योंकि नेगेटिव में आ रहा है ना, अप्रॉक्सीमेटली ninety nine point nine nine five ऐसा कुछ आ रहा था। P one present value of cash inflow तीन परसेंट पे करके देखते हैं, यहाँ पे आ गया पॉजिटिव। इसको पुट करके आईआरआर निकाल लेंगे। फोर पॉइंट एट फोर, नहीं सॉरी फोर पॉइंट जीरो एट फोर परसेंट, ठीक है ना बच्चों। तो cost of debt, cost of equity, sorry cost of debt and cost of preference निकल के आ गया, cost of debt and cost of preference निकल के आ गया। अब हमें निकालना है कॉस्ट ऑफ इक्विटी, तो वो भी निकाल लेते हैं। तो बच्चों ध्यान रखिएगा, ये ज़्यादा टाइम इसलिए लगा क्योंकि आपको बोला गया था कि वाईटीएम से निकालना है। अगर वाईटीएम ना बोला जाता तो आप शॉर्टकट से भी कर सकते थे उस केस में। <clears throat> तो हमें कॉस्ट ऑफ इक्विटी निकालना है। कॉस्ट ऑफ इक्विटी के अंदर डिविडेंड ग्रोथ मॉडल लगेगा, ये तो आपको दिख ही रहा था clearly, D one divided by M P S minus flotation cost भी होगा यहाँ पे, plus growth which is equal to expected dividend is one rupee, MPS कितना है हमारा चौबीस रुपये माइनस फ्लोटेशन कॉस्ट चार रुपये, सॉरी चौबीस माइनस चार, ठीक है यहाँ पे मैं लिखता हूँ चौबीस माइनस चार प्लस ग्रोथ रेट कितना है पाँच परसेंट, हो गया one by twenty plus five percent, ये हो गया दस परसेंट, ठीक है ना। Cost of equity, cost of debt, cost of preference, तीनों के तीनों निकल के आ गए बच्चों।
डब्ल्यू एस सी सी निकालना है, weighted average cost of capital using book values. यहाँ पे आ गया source, book value, weight, cost of capital, W A C C, debentures, preference share capital, equity share capital. Value कितना कितना गिवन था? पाँच लाख, पाँच लाख, दस लाख, फाइव लैक्स, फाइव लैक्स, टोटल हो गया बच्चों बीस लाख, ठीक है ना। अब इसके वेट निकालने हैं तो ये हो गया twenty five percent, twenty five percent और फिफ्टी परसेंट, ठीक है। अब ये Cost of capital ऊपर से आ जाएगा बच्चों, टेन परसेंट इक्विटी का, प्रेफरेंस का कहाँ गया four point zero eight four, lastly ऊपर और कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, seven point one five seven percent, पाँच परसेंट आ गया, ठीक है ना बच्चों। तो इस तरीके से निकल के आ गया ये। This is W A C C as per book value. ध्यान रखिएगा ये बड़ा क्वेश्चन है, अगर एग्जामिनेशन में आता है तो this is, this will carry at least, मतलब दस नंबर से ऊपर का तो आता भी नहीं है खैर, तो दस नंबर का आएगा और अच्छा खासा क्वेश्चन है ये। मैं यहाँ पे निकालना है W A C C using market value, W A C C using market value. तो यहाँ पे मैंने लिखा source, market value, weight, cost of capital, W A C C, ठीक है ना। आ गया यहाँ पे डेट या debentures, preference share capital, equity share capital, ठीक है ना बच्चों। एक एक करके इसको निकालते हैं वैल्यू। पाँच लाख डिवाइडेड बाय सौ इंटू पाँच लाख डिवाइडेड बाय सौ इंटू एक सौ पाँच, पाँच लाख पच्चीस हज़ार, पाँच लाख डिवाइडेड बाय सौ इंटू एक सौ दस, दस लाख thirty four lakh seventy five thousand, fifteen point one zero percent, fifteen point eight two percent, sixty nine point zero eight percent, seven point one five seven percent. ये ऊपर Cost of capital तो ऊपर से आ गया ना, दस percent, four point zero eight four percent, ठीक है। मल्टीप्लाई किया तो डब्ल्यू एस सी सी निकल के आ जाएगा, तो मल्टीप्लाई करते हैं जीरो एट जीरो, मेमोरी में डाल देते हैं, ठीक है ना बच्चों। तो ये पूरा का पूरा आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया as per market value, as per book value, as per cost of equity, cost of, तो पूरा का पूरा देखिए कितना ज़बरदस्त क्वेश्चन है, बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन था ये और बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, प्रैक्टिस के लिए बड़ा अच्छा क्वेश्चन था। अगर आप में से किसी बच्चे का भी ये समझ में कुछ नहीं आया, अगेन ध्यान रखिएगा बच्चों, इसी तरीके से मैं सीरीज़ बनाता चला जा रहा हूँ, आप ऊपर जाके इस पे मैसेज डालिए मुझे, या फिर आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाके वहाँ पे ड्रॉप कर दीजिए मैसेज अपना, ठीक है। अभी आगे बढ़ते हैं बच्चों, अगला क्वेश्चन करते हैं आप सबके साथ।
ये रहा अगला question from the chapter of capital structure. ये रहा अगला question from the chapter of capital structure. This is question number 3 और बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। Xylo Limited is considering two alternative financing plans as follows. Equity given है, प्रेफरेंस गिवन है और डेट गिवन है और 12-12 लाख पॉइंट ऑफ इंडिफरेंस गिवन है। इंडिफरेंस पॉइंट का मतलब क्या होता था बच्चों? ऐसा लेवल ऑफ ईबीआईटी जहां पे दो अल्टरनेटिव के बीच में, दो अल्टरनेटिव के बीच में ईपीएस सेम है, दोनों के बीच का पॉइंट ऑफ इंडिफरेंस 4,80,000 गिवन है, टैक्स गिवन है। Calculate the rate of dividend. तो बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, इसको स्टार्ट करते हैं बच्चों। लिखिए question number 3, this is from RTP November 20। Capital structure 1, capital structure 2। पहले तो इसका point of indifference EBIT put करते हैं। यहाँ पे ईबीआईटी है 4,80,000 और यहाँ पे भी ईबीआईटी 4,80,000, तो हमें पहले से ये गिवन है। यूजुअली पॉइंट ऑफ इंडिफरेंस वाले क्वेश्चंस में ये गिवन नहीं होता बच्चों। 4,80,000 गिवन है। Number of equity shares and interest देखते हैं यहाँ पे। N one is equal to 80,000 shares, I one is equal to 12% of 4 lakh that is 48,000, और टैक्स रेट कितना गिवन है बच्चों हमें 30%। यहाँ पे नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स कितने निकल के आ जाएंगे बच्चों, कितना हो गया 8 10 80,000 शेयर्स। तो प्रेफरेंस डिविडेंड गिवन ही नहीं है, इसी को एक्स मान के इसी को निकालना है, और टैक्स तो 30%, इसी को निकालना है तो इसको हमने एक्स मान लिया। फिर इसके नीचे फॉर्मूला लिखा हमने, फॉर्मूला क्या है, E B I T minus I one one minus T whole divided by N one is equal to E B I T. यहाँ पे इंटरेस्ट तो है नहीं, 1 minus T minus P D two whole divided by N two. Values put की, 4,80,000 minus 48,000 1 minus 30% 80,000 share, ठीक है ना।
is equal to चार लाख अस्सी हज़ार one minus zero point three minus x whole divided by eighty thousand. इसको सॉल्व करने के बाद x का वैल्यू निकल के आ जाएगा बच्चों। X का वैल्यू कैसे निकल के आएगा, ये कैंसिल आउट हो गया, thirty three six hundred. Preference dividend is this. तो मांगा गया था क्वेश्चन में what is the rate of dividend, rate of preference dividend. तो रेट निकालने के लिए rate of preference dividend is equal to thirty three six hundred divided by what is the preference share capital. Preference share capital is चार लाख रुपए इंटू हंड्रेड, एट पॉइंट फोर परसेंट। ठीक है ना बच्चों, तो the rate of preference share dividend is eight point four percent. ठीक है बच्चों, ये निकालना था एग्जाम में, सिर्फ प्रेफरेंस डिविडेंड निकाल के खुश मत हो जाइएगा, प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड का रेट मांगा गया था, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट। अगला क्वेश्चन करते हैं बच्चों, आप सबका favourite chapter, that is from the chapter of leverage analysis. Leverage analysis chapter का करते हैं। <clears throat> आइए स्टार्ट करते हैं बच्चों from the chapter of leverage analysis. ये बहुत ही सिंपल एंड रिपीटेटिव क्वेश्चन है, बहुत सिंपल। चलिए देखते हैं। इक्विटी शेयर कैपिटल गिवन है दस लाख, टेन परसेंट डिबेंचर्स गिवन है। During the year nineteen twenty sales decreased to one lakh units as compared to one lakh twenty thousand units in the previous year. However, the selling price stood at rupees twelve per unit and variable cost at rupees eight per unit for both the years. Fixed expenses were two lakh rupees per annum and income tax is thirty percent. Calculate degree of financial leverage, operating leverage and earning per share भी निकालना है, percentage change in earning per share. एक लाख बीस हजार से एक लाख यूनिट्स पे जा रहे हैं, ये चीज़ है। स्टार्ट करते हैं बच्चों इसको भी। क्वेश्चन नंबर चार फ्रॉम RTP November ट्वेंटी। ठीक है ना बच्चों, RTP November ट्वेंटी से क्वेश्चन नंबर चार है ये।
एक लाख बीस हज़ार यूनिट्स, एक लाख यूनिट्स। यहाँ पे फॉर्मेट क्या होता है, सेल्स माइनस करेंगे इसके अंदर से वेरिएबल कॉस्ट, क्या निकल के आएगा बच्चों, कंट्रीब्यूशन। पहले फॉर्मेट बना लेते हैं ना आराम आराम से। कंट्रीब्यूशन में से माइनस किया फिक्स्ड कॉस्ट, तो निकल के आ जाएगा EBIT, earning before interest and tax. इसमें से माइनस किया इंटरेस्ट, तो निकल के आ जाएगा बच्चों ईबीटी। इसमें से माइनस किया टैक्स, तो निकल के आ जाएगा EAT। EAT divided by number of equity shares, this will give us EPS. एक एक करके शुरू करते हैं। तो सेल्स गिवन है बच्चों, सेल्स इज रुपीज ट्वेल्व के हिसाब से, बारह रुपए पर यूनिट के हिसाब से गिवन है हमें फोर्टीन लाख फोर्टी थाउजेंड, ठीक है ना, एट द रेट बारह रुपए के हिसाब से गिवन है, बारह लाख रुपए हो गया यहाँ पे। आठ रुपए के हिसाब से गिवन है, आठ लाख रुपए, चार लाख रुपए हो गया ये, नौ लाख साठ हज़ार हो गया, ट्वेंटी परसेंट से बढ़ जाएगा वैसे, चलो चेक कर लेते हैं, चार लाख अस्सी हज़ार। फिक्स्ड कॉस्ट कितना गिवन है बच्चों हमें, टू लाख। इंटरेस्ट निकल के आ जाएगा बच्चों ten percent of debentures, that is one lakhs, one lakh, यहाँ पे वन लाख आ गया, यहाँ पे one lakh eighty thousand. Tax given है बच्चों हमें थर्टी परसेंट, थर्टी थाउजेंड, सेवेंटी थाउजेंड हो गया ये, और one lakh eighty thousand into thirty percent, fifty four thousand.
एक लाख छब्बीस हज़ार divided by number of equity shares, सौ रुपये के हिसाब से ना, तो दस हज़ार शेयर्स, सेवन हो गया, ये ट्वेल्व पॉइंट सिक्स हो गया। ठीक है बच्चों, अब हमें निकालने के लिए क्या क्या बोला गया था, अब निकालने के लिए क्या क्या बोला गया था एक एक करके निकालते हैं हम। Degree of financial leverage is equal to EBIT divided by EBT. दूसरा degree of operating leverage is equal to contribution divided by EBIT। और तीसरा the percentage change in EPS। ठीक है ना, तो ये तीन चीजें निकालने के लिए बोला है। अच्छा, क्वेश्चन में ध्यान से देखिएगा, कहीं पे कमेंट नहीं मांगा गया है, सिर्फ कैलकुलेट करने के लिए बोला गया है। डीएफएल निकल के आएगा EBIT divided by EBT which is two lakh eighty thousand divided by one lakh eighty thousand which is equal to one point five five. दूसरा हो गया चार लाख अस्सी हज़ार डिवाइडेड बाय दो लाख अस्सी हज़ार which is one point seven one four. Percentage change निकालेंगे अभी। यहाँ पे कैसे निकल के आएगा, दो लाख डिवाइडेड बाय एक lakh which is equal to दो, और यहाँ पे निकल के आएगा चार लाख डिवाइडेड बाय दो lakh which is equal to दो। परसेंटेज चेंज कैसे निकलेगा, new minus old divided by old into hundred minus forty four point four four percent. This is percentage change in EPS. बच्चों अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करें, बाय चांस अगर एग्जाम में कमेंट्स भी पूछ लिए जाएं कि हो क्या रहा है, तो आप ये लिख सकते हैं कि देखिए हमारा फाइनेंशियल लीवरेज पहले से डिक्रीज हो रहा है, इन सॉरी इंक्रीज हो रहा है। इसका मतलब क्या है, कंपनी पे बर्डन ऑफ फाइनेंशियल रिस्क बढ़ रहा है, यानी कि इंटरेस्ट का बर्डन बढ़ रहा है। Similarly degree of operating leverage भी बढ़ रहा है, इसका मतलब क्या है, बर्डन ऑफ ऑपरेटिंग लीवरेज यानी कि ऑपरेटिंग रिस्क कंपनी के ऊपर बढ़ रहा है। यही चीजें आपको अल्टीमेटली वर्डिंग्स में लिखनी होती हैं अगर आपसे एग्जाम में कमेंट मांगे जाते तो। ठीक है ना बच्चों, तो इसी के साथ हमारा लीवरेज भी होता है बच्चों। आज के इस सेशन के अंदर हम इतना ही कवरेज करेंगे। नेक्स्ट सेशन के अंदर बच्चों अब आगे के क्वेश्चंस लेके जाएंगे। ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा जो भी बच्चे ये वीडियो देख रहे हैं, आपको इसी तरीके से कॉस्ट के एंड एफएम के रिविजनरी प्रैक्टिस सेशंस मिलते रहेंगे। हम यूट्यूब पे इसी, इसी चैनल के ऊपर और भी ऐसे सेशंस कंडक्ट करेंगे बच्चों।
मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडेज को आपको कॉस्ट के लेक्चर्स मिला करेंगे और ट्यूसडे, थर्सडेज एंड सैटरडेज को आपको एफएम के लेक्चर्स मिला करेंगे। तो आप सभी नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड इसी तरीके से जुड़े रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक करके जाइए, कोई डाउट्स वगैरह हैं तो ऊपर जाके बताइए मुझे या वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाके मुझे बताइए। थैंक यू सो मच, मिलते हैं आपसे कल with another lecture of RTP। Thank you so much, bye bye and take care.